नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। दोस्तों, तंत्र शास्त्र के अनुसार इलायची के कुछ टोटके आपके जीवन में बड़ा दोस्तों, शास्त्रों में बताए गए उपायों का यदि आप पूरे विधि विधान से पालन करते हैं तो आपका स्वास्थ्य भी ठीक रहेगा व साथ ही साथ आपके भाग्य उदय के होने के आसार भी बढ़ जाते हैं। भाग्य उदय के साथ साथ आपकी किस्मत के सभी सितारे चमकने लगते हैं। इसीलिए प्रत्येक वीडियो में हमारे द्वारा बताए गए पूरे उपायों को पूर्णता सुने, पूरी वीडियो देखें ताकि आपको पूर्ण जानकारी हो सके। वैसे तो धन प्राप्ति के लिए माता लक्ष्मी को याद किया जाता है। माता लक्ष्मी की पूजा बड़े विधि विधान से और पूरे सच्चे मन से, श्रद्धा भाव से की जाती है। लेकिन माता लक्ष्मी के साथ साथ नारायण यानी श्री हरि विष्णु जी की भी पूजा करनी चाहिए ताकि आपको हर प्रकार का सौभाग्य व सुख, समृद्धि व शांति प्राप्त हो सके। साथ ही धन कमाने की सभी मनोकामनाएं आपकी पूर्ण हो सके। आप बदलाव कर सकते हैं। आज हम आपको बताते हैं कि इलायची के प्रयोग से किस तरह आप एक सफल इंसान बन सकते हैं। अगर विवाह में देरी हो रही है या फिर किसी वजह से रुकावट आ रही है या फिर आपके कोई बनते बनते काम बिगड़ जाते हैं तो शाम के समय किसी भी मंदिर में जाकर पांच प्रकार की मिठाइयों के साथ दो इलायची और एक शुद्ध घी का दीपक भगवान को अर्पित करें। उसके बाद थोड़ा सा जल भी अवश्य चढ़ाएं। ऐसा करने से विवाह में आ रही सभी समस्याएं तो दूर हो ही जाती हैं, परंतु अगर आप किसी खास काम को पूरा करवाने के लिए ये उपाय करते हैं तो वह कार्य भी पूरा हो जाता है। अगर आप अपने जीवन में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं और उन्हीं के लिए विशेष रूप से परिश्रम करते हैं, लेकिन कई बार आपके बनते बनते कार्य बिगड़ जाते हैं या फिर आप किसी जरूरी कार्य के लिए बाहर जा रहे हैं तो उस समय आप सुबह सुबह तीन इलायची लें और अपने दाएं हाथ यानी कि सीधे हाथ की मुट्ठी में रख लें और तीन बार बोलें श्री श्री श्री। इसके बाद तीनों इलायची को खा करके अपने घर से बाहर निकले। आपका कोई भी कार्य अधूरा नहीं रहेगा। सभी कार्य जो आप चाहते हैं, जो आपके जीवन में आपको प्रगति दिलाएंगे, सुख समृद्धि दिलाएंगे, धन धान्य की बरसात कराएंगे, वह सभी कार्य बनने लगेंगे। अगर आप अपने जीवन में केवल और केवल धन की प्राप्ति करना चाहते हैं तो इसके लिए आप अपने पर्स में पांच हरी इलायची रख लें। ऐसा करने से घर में धन संबंधित सभी समस्याएं तो खत्म हो ही जाती है, साथ ही आपका पर्स भी कभी खाली नहीं रहता है। इसके लिए आप पांच इलायची लेकर एक लाल रंग के कागज में रख लें या फिर लाल रंग के कपड़े में रख करके आप अपने घर के मंदिर में माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की प्रतिमा के सामने बैठ जाएं और इलायची को भी अपने घर के मंदिर में माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की मूर्ति या फिर उनकी तस्वीर से स्पर्श करवाकर रख दें। उसके बाद एक शुद्ध देसी घी का एक दीपक प्रज्वलित करें और अपने हाथ जोड़कर आंखें बंद करके ओम श्री लक्ष्मी नमः इस मंत्र का पांच बार जाप करें। पांच बार जाप पूरा हो जाने के बाद आप इस कागज को एक पुड़िया बना करके या फिर इस कपड़े को पुड़िया बनाकर पांच इलायची को अपने पर्स में रख ले। ऐसा करने से आपके जीवन में आ रही जितनी भी पैसे संबंधी समस्याएं हैं, तंगी है या बदहाली है, तो वह तुरंत ही दूर हो जाएगी। अगर पति पत्नी के बीच प्रेम खत्म हो चुका है तो आप किसी भी दिन भगवान श्री कृष्ण को याद करते हुए तीन इलायची अपने बदन से स्पर्श कर लें। उसके बाद अपने पल्लू या फिर रूमाल में बांधकर पूरे दिन अपने पास रखें। इसके बाद आप इसे निकालकर कहीं भी रख दें और जब भी शनिवार आए तो इस दिन सुबह इन इलायचियों को पीस करके किसी भी खाने वाली वस्तु में मिला करके अपने जीवन साथी को खिला दें। ऐसा आप लगातार तीन दिन तक करें। ऐसा करने से आपको लाभ मिलेगा। आपने अक्सर देखा होगा कि बहुत से लोग मेहनत करते हैं और मेहनत करने के बाद भी उन्हें सफलता नहीं मिलती है। लाखों टोटके कर चुके हैं, हजारों उपाय कर चुके हैं, लेकिन फिर भी उन्हें सफलता प्राप्त नहीं होती है। इसके लिए आज हम आपको एक विशेष उपाय बताने वाले हैं। अगर आप अपने जीवन में अपने परिश्रम का फल प्राप्त करना चाहते हैं, अपने द्वारा की गई मेहनत का पूरा फल प्राप्त करना चाहते हैं, तो आप इलायची का यह उपाय बिल्कुल ही करिए। यह आपके लिए सबसे ज्यादा कारगर सिद्ध होगा। इसके लिए आप इलायची को हरे कपड़े में बांधकर अपने तकिए के नीचे रख दें और रात को सो जाएं। फिर अगले दिन की सुबह उठकर किसी भी गरीब व्यक्ति को या फिर जिसे आप नहीं जानते हो ऐसे व्यक्ति को इसे दान में दे दीजिए और उसे खाने के लिए कहिए। यदि आप ऐसा भी नहीं कर सकते हैं तो किसी भी बहते हुए जल में इन इलायचियों को प्रवाहित कर देना चाहिए। ऐसा करने से आपको अपने जीवन में हर क्षेत्र में जहां भी आप परिश्रम करते हैं वहां आपको सफलता आपके आगे घुटने टेकती हुई नजर आएगी। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में केवल इतना ही। कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए दे में इजाजत, धन्यवाद। कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। जय बजरंगबली।